नमस्कार दोस्तों वेलकम टो माई यूटूब चैनल आज हम बात करेंगे सिलाई मसीन में टेंशन के स्प्रिंग के बारे में टेंशन का स्प्रिंग अगर टूट जाता है तो कैसे बदलते हैं और टेंशन के स्प्रिंग से क्या क्या होता है वो नहीं होता है तो क्या दिक्कत होती है और सब हम आद दिखाने वाले और अगर आप नए है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा देखें दोस्तों आपको टेंशन का तार स्प्रिंग बदलने के लिए क्या चाहिए एक तो ऐसा स्प्रिंग टेंशन तार जाहिए ठीक है और इसको केशे लगाते हैं आप जियां से देखिएगा मैं चिखाता हूँ आपको यहां पे यहां पे स्क्रू होता है इसको थोड़ा सा आपको टीला करना आए इस तो एक पूरा का पूरा बाहर निकल जाएगा निकल जाने के बाद इसमें भी एट डिक यह तार एक दम से ल होता है उसको खोलना है इसको कैसे खुलेंगे यहां रख के इसे खोलेंगे तो यह दोनों अलग हो जाएगा अलग हो गया हम पुराना तार इसको निकाल लेना है इसको निकाल के यह जो नया अतार है ना इसको इसके अंदर डालना है यह से तेक लिजे यह जो है ना इसके अंदर इसे डालेंगे और ऐसे रखेंगे इसके इसके तार के अंदर भी एक इसकरा से एक खड़ा तार होता है देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा इसके यहां पर यहां पर इसको यह जो चीज है ना इसके बीच में यहां कट लगा रहता है इसको यहां से डाला और इसे थोड़ा सा गुमाना है थोड़ा सा गुमाने के बाद और इसके शेट हो जाएगा शेट होने के बाद इसको उपर के तरफ ओड़ा के देख लेन आँ है उत्ना प्रेशर रखना है इतना ना रखना है जितना आपको रखना है उतना रख में पहर इसको यह वाला कर्ण देना है ठोड़ा सा कष्ण देंगे फिर देख लेंगे वराबर लग गया है तो फिर इसको यहां से थोड़ा सा दबा के फिट कर देंगे एक स्कुरू को ऐसे यह हो गया आपना टेंशन का स्प्रींग टाइट फिर इसको यहां पे रख के यह जो चमचा पती है ना उसके उपर थोड़ा एसे नहीं रखना थोड यहां से स्कुरू कस देंगे यह होगे आपना टेंशन का तार टेंशन का स्प्रिंग सही तरह से सेट हो गया दोस्तों इसी तरह से सेट किया जाता है टेंशन का स्प्रिंग आपने देखा टेंशन का स्प्रिंग कैसे लगाते है मैंने पूरा का पूरा लगा के आपको ऐसे ही हेलपफूल वीडियो हम देते रहेंगे आपको देखते रहिए हन्यवाद